Okay so hello everyone, स्वागत है आप लोग का मेरे YouTube channel Rohit haircut tutorial में। तो आज हम लोग लेकर आए हैं बॉब कट, यानी कि बहुत ही शॉर्ट में हम लोग Apple कट करेंगे। बॉब कट भी इसे आप लोग बोल सकते हो। तो बिफोर लुक आपने देखा, हम चलिए इसे सेक्शनिंग करते हैं। सेक्शनिंग आप लोग देख सकते हो, बेसिक फोर सेक्शंस निकाले हैं और फ्रंट में हम लोग फ्लिक्स करने वाले हैं, जिसे आप फोरहेड का फ्लिक्स भी बोल सकते हो। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा हेयर कट। तो सबसे पहले आप लोग देखोगे कि बैक साइड में हमने जो दो सेक्शंस निकाले हैं, उन दो सेक्शनिंग को हम लोग ओपन करेंगे और पतले पतले सेक्शंस लेते हुए कट करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग गाइडलाइन क्रिएट करेंगे और आप लोग ये हेयर कट के बाद देखोगे जो मैंने आगे फ्लिक्स निकाला है उसे किस तरह कट करना है। तो दोस्तों काफ़ी डिटेल में वीडियो है, चैनल पर नए हो तो जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक तो ज़रूर करना दोस्तों। तो चलिए हम लोग पहले क्लाइंट को कंफर्म कर ले रहे हैं कि कितना शॉर्ट चाहिए, उस हिसाब से हम लोग कट करेंगे। तो चलिए जब तक हम लोग वन लेंथ के लिए क्रिएट कर रहे हैं हमारा गाइडलाइन, तब तक आप लोग लाइक कर लीजिए, क्योंकि पता है आप लोग को कि काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो आते रहते हैं, तो और भी नॉलेजेबल वीडियो आप लोग को मिल सके इसके लिए लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों ज़रूर करना, क्योंकि सब्सक्राइब करने से मुझे पता चलता है कि आप लोग का काफ़ी ज़्यादा प्यार आप लोग दिखा रहे हो, जिसकी वजह से मुझे और मोटिवेट मिलता है और मैं आप लोग के लिए और भी वीडियो लाता हूँ। तो ज़रूर दोस्तों सब्सक्राइब करना, लाइक करना और हो सके तो इस वीडियो को शेयर भी करना। तो चलिए हमने गाइडलाइन क्रिएट कर लिया है। अब हम गाइडलाइन को ही सेम फॉलो करते हुए हमारा वन लेंथ करते जाएंगे और वन लेंथ आप लोग को वहीं तक करना है जहां तक कि आपका क्राउन है। तो देखिए आप लोग इस वीडियो में देख पाओगे कि कहां तक हमें करना है। लेकिन उसके पहले आप लोग जब भी ये हेयर कट करोगे तो ये शॉर्ट हेयर है, शॉर्ट हेयर के लिए आप लोग को बहुत ही ज़्यादा फिंगर ग्रिपिंग अच्छी होनी चाहिए। जितना अच्छी तरीके से आपकी ग्रिपिंग होगी उतने ही बेहतरीन आप लोग प्रॉपर तरीके से कट कर पाओगे। आप लोग देखेंगे कि मेरा जो फिंगर है मैं एकदम स्केल की तरह एकदम स्ट्रेट करते हुए और फिंगर से कट कर रहा हूँ, क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग आप लोग कट करोगे स्ट्रेट तभी। अगर अनइवन हेयर कट हो गए तो आप लोग का जो गाइडलाइन के हिसाब से आप लोग कट नहीं करोगे तो जो हमारा लुक है वो अनइवन आएगा, कहीं से ऊपर और कहीं से नीचे आएगा। तो आप लोग को वो ध्यान में रखना है और हमेशा पतले सेक्शन ही निकालना है। आप लोग को दो या तीन सेक्शंस एक्स्ट्रा जाएगा चलेगा, लेकिन सेक्शनिंग आपको पतला ही निकालना है। पतले सेक्शन से ही आप लोग कट करोगे तब आप लोग को लुक मिलेगा और आप लोग को काफ़ी बेहतरीन लुक मिलेगा। ये आगे चल के आप लोग देखोगे कि जितना ही पतले सेक्शंस लेते हुए हम लोग एकदम कट कर रहे हैं। और मेरा आप लोग फिंगर देखिए किस तरह एकदम स्केल की तरह स्ट्रेट है, उसी तरह आप लोग को स्ट्रेट करते हुए और प्रॉपर कट करना है। दोस्तों आप लोग को अगर कोई भी नॉलेजेबल वीडियोस चाहिए तो मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर आप लोग को शॉर्ट वीडियो में काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो मिलेंगे और आप लोग मेरे Instagram पर जाइए, फॉलो करिए। और अगर कोई भी डाउट हो हेयर कलर हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड तो आप लोग मुझे वहाँ पर जाके मुझे क्वेश्चन कर सकते हो। सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग को Instagram पर मिल जाएगा, तो Instagram पर जाइए, मुझे फॉलो करिए। तो देखिए अभी हम लोग क्राउन का एकदम लास्ट वाला सेक्शंस लिए हैं और उस लास्ट वाले सेक्शन को अब हम करेंगे कट। तो शैम्पू कंडीशनर हम लोग करना ज़रूरी क्यों होता है, बहुत लोगों का ये सवाल होता है। तो शैम्पू कंडीशनर हम लोग इसलिए करते हैं ताकि जो हमारा फिंगर का ग्रिपिंग है वो प्रॉपर तरीके से बैठे, क्योंकि जब हेयर्स गीले होते हैं तब बहुत ही अच्छी तरीके से वो फिंगर में ग्रिपिंग मिलता है। अगर हेयर्स आप लोग के ड्राई रहेंगे तो कहीं से वो वेव रहेंगे, कहीं से स्ट्रेट रहेंगे तो प्रॉपर लुक नहीं मिलता। और वेट होने की वजह से वो एकदम प्रॉपर स्ट्रेट लुक मिलता है, जिसकी वजह से आप लोग प्रॉपर तरीके से कट कर पाते हो। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप हम लोग पतले सेक्शंस लेते हुए और स्केल की तरह एकदम स्ट्रेट कट कर रहे हैं। और आप लोग का जब ये क्राउन का जो लास्ट वाला सेक्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद में आप लोग को दिखाता हूँ कि जो हमारा ईयर टू ईयर वाला सेक्शन हमने निकाला है, बेसिक फोर सेक्शंस, उसको आप लोग को किस तरह कट करना है। तो ये हमारा कट हो जाए, उसके बाद हम आते हैं ईयर टू ईयर सेक्शंस पे। तो आप लोग कॉम करके एक बार चेक कर लेंगे कि सारे हेयर्स अनइवन कट हुए हैं कि नहीं। तो देख सकते हो आप लोग प्रॉपर तरीके से एकदम स्ट्रेट कट हुए हैं। आप लोग इसे वन लेंथ भी कर सकते हो, लेकिन ये बॉब कट में आएगा। अब जब फ्रंट का कट करेंगे जो हमारा फोरहेड पे, वो कट करने के बाद एकदम Apple कट वाला लुक आएगा। और जब इसे स्टाइलिंग देंगे इन में, तब आप लोग को इसका पूरा लुक का आप लोग को समझ में आएगा कि ये पूरे लुक का क्या मेन हमें इसका आइडिया मिलेगा। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप हम लोग कट करते जा रहे हैं और कट करने के बाद में आप लोग देखेंगे कि हमारा जो ईयर टू ईयर वाला सेक्शन है उसे भी हम सेम गाइडलाइन को फॉलो करते हुए और कट करेंगे। और उसके बाद में आप लोग देखेंगे कि जो हमारा लास्ट का एरिया है उस लास्ट के एरिया को भी सेम उसी तरह मर्ज करना है। तो हम लोग ने प्रॉपर तरीके से एकदम अच्छी तरीके से कोम कर लिया है। और कोम करने के बाद में आप लोग को स्ट्रेट फिंगर को स्ट्रेट रखते हुए कट करना है। हम ज़्यादातर लॉन्ग बॉब कट में हम लोग क्या करते हैं कि हमारा जो फिंगर होता है वो थोड़ा सा डाउन की तरफ लेते हैं, बट यहाँ पर आप लोग को स्ट्रेट ही कट करना है, डाउन नहीं लेना है, एकदम स्ट्रेट लेते हुए ही आप लोग को इसे कट करना है। तो देखिए आप लोग देखेंगे बैक साइड में पूरा लेते हुए कि आप लोग को एकदम स्ट्रेट लुक मिलेगा। तो अभी फ़िलहाल हम लोग इसे स्टाइलिंग भी देंगे, दोनों साइड का ईयर टू ईयर वाला कट हो जाए उसके बाद में स्टाइलिंग किस तरह करना है, किस तरह ब्लो ड्राई करना है, इन में करना है, आउट में करना है, या फिर आयनिंग से आप लोग को स्टाइलिंग करना है, ये पूरा डिटेल में आप लोग को यहाँ पर बताऊँगा मैं। तो पहले आप लोग जो ईयर टू ईयर का जो सेकेंड सेक्शन है उसे कट कर लेंगे। और अभी हम लोग को फ़िलहाल फ्रंट का भी लुक कट करना है, जो हमें फ्रंट में फ्लिक्स देने वाले हैं फोरहेड्स के लिए, वहाँ पर भी आप लोग को उस तरह ही कट करना है। तो देखिए आगे वीडियो में ताकि आप लोग को पता चले कि हमारा जो फ्रंट का लुक है उसे किस तरह देना है। तो देखिए हम लोग स्ट्रेट फिंगर लिए और ये ईयर टू ईयर का भी हमारा जो सेक्शनिंग है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ तक आ गए, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि अभी और भी नए नए हेयर कट से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड वीडियो आने वाले हैं। तो बैक साइड का लेंथ देख सकते हो कि हमने शॉर्ट कर दिया है, हमारा एक्सट्रीम शॉर्ट लुक मिल चुका है। हम फ्लिक्स का कट करने के लिए दोनों साइड से हम लोग क्लिपिंग लगा लेंगे, ताकि हम जब फ्रंट का कट करें तो जो हमारे बाकी के एक्स्ट्रा हेयर्स है वो हमारे फिंगर्स में ना आए, जिसकी वजह से हमारा जो फिंगर में जो ग्रिपिंग है वो ज़्यादा प्रॉब्लम दे सकता है आप लोग को सेक्शनिंग में। तो आप लोग को उसे अच्छी तरीके से क्लिपिंग कर देना है ताकि हमें वो प्रॉपर तरीके से कट करने मिले। तो देखिए अब हम ले रहे हैं फिंगर में उसे, और आप लोग को पहले थोड़ा सा Long में ही कट करना है, क्योंकि अगर ज़्यादा शॉर्ट हो गए तो फिर वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर की तरफ चले जाएंगे। तो थोड़ा सा Long में रखते हुए कट करना है, क्योंकि अगर थोड़े से Long रहे तो आगे चल के आप लोग वापस से उसे कट कर सकते हो। तो ज़्यादा शॉर्ट आप लोग को एक ही बार में नहीं करना है, 2 से 3 बार कट करोगे चलेगा, लेकिन आप लोग को ज़्यादा शॉर्ट एक बार में नहीं करना है। तो चलिए हमने हमारा देखिए एकदम इजी तरीके से कट कर लिया है। हमने जो देखा अनइवन हेयर्स, उस अनइवन हेयर्स को भी कट कर दिया। अब हम लोग थोड़ा से कूल ब्लो ड्राई से उसे अच्छे तरीके से ड्राई कर रहे हैं। आप लोग को थोड़ा सा ठंडा ब्लो ड्राई करना है, ज़्यादा हीट ब्लो ड्राई अभी फ़िलहाल नहीं करना है, क्योंकि फ्रंट में अगर ज़्यादा हीट करोगे तो वो ज़्यादा हीट लगेगा। तो हम इसे नॉर्मल कूल ब्लो ड्राई कर रहे हैं। और फिर उसके बाद में आप लोग देख सकते हो कि हमारा जो फ्रंट का लुक था वो आ चुका है। अब हम आते हैं हमारे ब्लो ड्राई पर। तो हम लोग जो मीडियम ब्रश होता है उस मीडियम ब्रश से हम अच्छे तरीके से इन में कर रहे हैं, इसे आउट में ब्लो ड्राई नहीं करना है। बस आप लोग को इन में अच्छी तरीके से ब्लो ड्राई पूरा कर लेना है। और इन में करने के बाद में ये हमारा फाइनल रिजल्ट आप लोग देख सकते हो कितना अमेजिंग सा शाइन आया है और हेयर्स काफ़ी बेहतरीन दिख रहे हैं। तो आप लोग ने बिफोर का लुक तो देखा था कि कितने रफ हेयर्स थे, बट अब देख सकते हो कितना बेहतरीन सा शाइन आया। तो दोस्तों ये हेयर कट कैसा लगा आप लोग मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और ये हेयर कट को आप लोग फॉलो करिए, जिसकी वजह से आप लोग बहुत ही अच्छी तरीके से ये हेयर कट कर पाओगे। तो देखिए हमारा फाइनल रिजल्ट कंप्लीट हो चुका है और इसी तरह अभी और भी बहुत सारे हेयर कट से रिलेटेड वीडियो आने वाले हैं। आप लोग इसे चाहो तो आइनिंग से भी स्टाइलिंग दे सकते हो, लेकिन आइनिंग से आप लोग को इन में करना होगा। इनमें अगर आप लोग आइनिंग करोगे तो ही आप लोग को इस तरह का लुक मिलेगा। अगर आइनिंग से आप लोग को नहीं जम रहा है तो आप लोग ब्लो ड्राई से भी इस तरह कर सकते हो। तो चलिए स्क्रीन पे जो भी वीडियोज़ आ रहे हैं वो वीडियोज़ देखिए और भी नॉलेज लीजिए। इसी तरह आप लोग के लिए नए नए हेयर कट से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड, हेयर कट से रिलेटेड वीडियो आते रहेंगे। आप लोग भी अपना ख्याल रखिए। नए नए वीडियोज़ के लिए आप लोग लाइक करते जाइए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.